Hello guys, welcome to Studyphilia Education. So दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं मिडिल ईस्ट को, जिसमें सारे के सारे जो हम फैक्ट पढ़ने वाले होंगे इसमें मिक्स होगा। ये कंट्री वाइज स्पेसिफिक नहीं होगा, हालांकि आपको कुछ स्लाइड आपको मिल जाएंगे थोड़े से कंट्री वाइज, बट यूँ समझ लो ये मिक्स आ, आते रहेंगे, ये सीरीज चलेगा। इसका पार्ट वन है, इसके एक दो पार्ट और आएंगे जिसमें हम कवर कर लेंगे पॉसिबली जो मैं मिडिल ईस्ट का आपको पढ़ा सकता हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है एग्ज़ाम पास है और मेरे पास टाइम कम है, है ना। तो इस वजह से मैं मिक्स लेके आ रहा हूँ। हाँ, हालांकि ये गारंटी लेता हूँ जो मैं पढ़ाऊँगा वो एग्ज़ाम perspective से होगा, पूछा जा सकता है वहीं से, और जो भी मैं पढ़ाऊँगा वो बहुत ही क्लियर और कॉन्सेप्चुअल होगा। जैसे कि आपको पता है मेरा पढ़ाने का तरीका जो है लूसिड एंड कॉम्प्रिहेंसिव तरीका है, हम उसी वे में पढ़ेंगे, मैपिंग अच्छे से करेंगे। अगर जैसे कि मैं आपको बता देना चाहता हूँ अभी ही कि जैसे अभी मैं Afghanistan कवर करूँगा इसमें, तो Afghanistan की जो मैपिंग है जिस तरीके से मैं कराऊँगा आप भूलोगे नहीं किसी भी तरीके से, आसपास की कंट्री को भी नहीं भूलोगे। तो अब हम इसमें क्या डिस्कस करेंगे, मिडिल ईस्ट की जितनी भी कंट्रीज़ आएंगी, जो भी फैक्ट आएंगे उसमें क्या क्या इंक्लूडेड रहेगा इस सीरीज में। जियोग्राफिकल खासकर मैपिंग, वहाँ की थोड़ी सी History पॉसिबली, क्योंकि History बहुत बड़ी होती है तो पॉसिबली कवर करना बहुत आ, मेरे लिए मुश्किल होगा क्योंकि टाइम कंस्ट्रेंट होगा, है ना। दूसरा art, culture, food, sport and many many festival and all, जो कुछ भी हम पढ़ते आए हैं आप सभी को पता होगा, हम वही पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। और मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ अपने भाई को भी जो मेरी हेल्प कर रहा है इस चीज़ में, और आपको भी बोलना चाहिए, वो मेरा छोटा भाई है। सो वो डेडिकेटेड है आप सभी के लिए। वो बोलता है कि भैया मैं बना दे रहा हूँ डॉक्यूमेंटेशन, आप रिकॉर्ड कर दो, है ना। मेरे पास टाइम नहीं होता है, तो मेरे छोटे भाई ने मेरी मदद की है, क्योंकि आप सभी का एग्ज़ाम बहुत पास है, आप सभी की वो रिक्वेस्ट देखता है, वो भी चैट पढ़ता, कमेंट पढ़ता है, तो उसे लगता है कि कहीं ना कहीं आप सबकी हेल्प होनी चाहिए, ठीक है। तो आगे बढ़ बढ़ते हैं ना। सबसे पहले हम स्टार्ट ही करेंगे Afghanistan के मैप से, उसका हम एक ओवरव्यू लेते हैं पहले, है ना। आसपास की आजू बाजू की कंट्री, सी वाटर बॉडीज़, ये सारी चीज़ें हम देखने देखेंगे इसमें। तो जैसे कि मैं बताऊं, ये है हमारा प्यारा भारत, है ना। आपको पूरा दिख रहा होगा ये मैप, ये है हमारा प्यारा भारत। और वाटर बॉडीज़ की बात करें, यहाँ पे गुजरात है, यहाँ पे मुंबई मिलेगा, है ना, बाकी और हमारे स्टेट जो है। और फिर ये आ जाता है इधर नीचे, आप सदर्न साइड में जाओगे तो आपको इंडियन ओशन मिलेगा, बट यहाँ पे ये है अरबियन सी, ये चीज़ आपको मार्क करके रखना है। और ये है अरबियन पेनिसुला, आप सभी को पता होना चाहिए जो अरबियन पेनिसुला है वर्ल्ड का लार्जेस्ट पेनिसुला है, ठीक है। और ओमन है, यमन है, यूएई, यूएई है, ये है सऊदीया अरेबिया। इस तरीके से आपको मैपिंग करनी है। और यहाँ पे है पाकिस्तान, ये है ईरान, और फिर आ जाता है यहाँ पे Afghanistan, है ना। यहाँ पे हम एक पोर्ट डेवलप कर रहे थे, चाबहार पोर्ट, जो कि कनेक्ट करता Afghanistan और इस चाबहार पोर्ट से, जहाँ से इंडिया अपने सामान भेज पाता। अभी हम देखेंगे अभी तक Afghanistan और इंडिया का कैसा व्यापार होता था, बीच में ही आपको पता चलेगा। और यहाँ से हम रेलवे रूट बिल्ड कर रहे थे, जो कि वो हो नहीं पाया पॉसिबली कुछ रीजंस की वजह से। तो ये चीज़ भी आपको करंट अफेयर में पता होनी चाहिए, क्या डेवलपमेंट हुआ था, क्या डेवलपमेंट चल रही थी, किस तरीके से हम कनेक्ट करने वाले थे। और जिस तरीके से आप सभी को पता होगा, आज का जो पाकिस्तान है अभी करंट टाइम में, हाल ही में यहाँ पे पूरा तालिबान, खासकर जो काबुल है कैपिटल शहर, वहाँ पे उनका कब्जा है। वहाँ के लीडर बन चुके हैं तालिबान के अपने प्राइम मिनिस्टर एंड जो भी है पॉलिटिशियन अपने खुद के हैं अभी, है ना। अब अशरफ घानी की जो सरकार थी, स्वयं अशरफ घानी जी, उन्होंने कंट्री छोड़ के वो भाग गए ऐसे टाइम पे जब यूएस ने अपने सोल्जर के इवैक्यूएशन किया। बिटवीन मुझे याद है सिक्सटी सिक्सटीन अगस्त तक ही आ, पूरा कब्जा हो गया था। यूएसए अपनी अपनी जो आर्मी है उनको पुल करना था। आपने बहुत सारे फुटेज भी देखी होंगी इंटरनेट पे, बहुत ज़्यादा इन इन सब चीज़ों के बारे में आपको पता चला होगा कि क्या हालात रहे हैं, वहाँ के लोग किस मुश्किलों से सामना कर रहे हैं, वहाँ के लोग किस तरीके से अपने आप को इस कंट्री से बाहर ले जाना चाहते थे, है ना। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। करंट अफेयर आई होप आप सभी ने कवर किया होगा, उस पर आपने नज़र ज़रूर बनाई होगी। तो अब एक बारी आप आ, क्या कर लेते हैं, Afghanistan की आजू बाजू कंट्री देख लेते हैं ना। जैसे कि ये पाकिस्तान है, आपको यहाँ पे दिख जाएगा। देन आपको नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में थोड़ा सा दिख ले, वैसे नॉर्थ में ही दिखेगा, नॉर्थ में ही है तजाकिस्तान दिखेगा। जी हाँ, किर्गिस्तान से बॉर्डर नहीं लगती इसकी। अगर आपको ऐसे कोई ऑप्शन में मिले तो आपको एलिमिनेट करना है, और ना ही कजाकिस्तान के साथ। अब किसके साथ बॉर्डर लगती है? उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान एंड ईरान, है ना। दूसरा, यहाँ से आपको थोड़ा सा एक बॉर्डर आपको और दिखेगा, बहुत ही नैरो पैसेज है, वह है चाइना से कनेक्ट करता है। और हम अभी देखेंगे बीच में सी पैक जो है, चाइना पाकिस्तान कॉरिडोर किस तरीके से डेवलप हो रहा है और क्या-क्या चीज़ें कनेक्ट हो रही हैं, है ना। तो वो सारी चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। तो बॉर्डरिंग neighboring countries क्या है, एक और है, मैं आपको बता दूं, आप सभी को पता होगा, पाकि पीओके पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है, है ना, जो कि ऑफिशियली जो है भारत को बिलोंग करता है, बट पाकिस्तान ने कब्जा किया हुआ है। सो एक तरीके से देखें इंडिया का भी बॉर्डर जो है Afghanistan से लगता है, पाकिस्तान का लगता है, चाइना का लगता है, तजाकिस्तान का लगता है, उज़्बेकिस्तान के साथ बॉर्डर लगता है, तुर्कमेनिस्तान और ईरान के साथ बॉर्डर लग, लगता है ना।
आई होप इतनी सी बात आप सभी को समझ में आ गई होगी, है ना। और ईरान हम देख रहे हैं तो यहाँ पे ये है पर्शियन गल्फ, है ना, और ये हरमूज़ यहाँ पे स्ट्रेट है, बहुत ही नैरो पास पासेज है, जो कि कंट्रोल कौन करता है, ईरान करता है। तो अभी धीरे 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 चीज़ें आपको और समझ में क्लैरिटी आएंगी, है ना। map से ही आपको ये तो मैं गारंटी कर सकता हूँ, map से कोई सा भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया ना, आप गलत नहीं करके आओगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ थोड़ा सा फैक्ट लेते हैं Afghanistan के बारे में ही। Afghanistan क्या है, जैसे मैंने बताया ये एक लॉ लैंड लॉक कंट्री है, मल्टी मल्टी एथनिक कंट्री है, located in heart of south central Asia, है ना। तो आप देखो ये पूरा सेंट्रल Asia है, है ना। आपको पता होगा साउथ Asia में हमारा प्यारा भारत, पाकिस्तान और इधर ईस्ट जो ईस्ट यहाँ पे सदर्न साइड में कुछ कंट्रियां हैं वो लाई करती हैं, ठीक है। तो अब देखा जाए, जैसे मैंने बताया हार्ट ऑफ मिडिल ईस्ट में, तो है ना, ये है मिडल ईस्ट आपका पूरा इधर, है ना। ये आपको कैस्पियन सी भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, है ना। और भी इम्पोर्टेंट river सी एंड ये चीज़ें मैं आपको बताता चलूँगा, मैप मैपिंग कराऊंगा आपको, अच्छे से मैपिंग कराऊंगा, तो आपको अभी ये ध्यान रखना है। तो ये heart of Middle East Asia में लाई करता है और एक लैंड लॉक कंट्री है। सो लैंड लॉक कंट्री क्या है मैं आपको बता देता हूँ। Just sorry for excuse me दोस्तों, थोड़ी डॉग की बार्किंग है, माफ़ करना। नाउ मैं आपको बताता हूँ, यस, लैंड लॉक कंट्री क्या है। देखो जैसे पाकिस्तान है, ये अरबियन सी को एक्सेस कर सकता है, ठीक है। ईरान क्या कर सकता है, ये किसको, पर्शियन गल्फ के through Arabian Sea and all water body को एक्सेस कर सकता है। तो यूं ही ए, एक ऐसी कंट्री है ना जो किसी भी वाटर बॉडी को एक्सेस नहीं कर सकती डायरेक्टली, है ना, और चारों तरफ से लैंड से लॉक्ड हो। जैसे तुर्कमेनिस्तान है इधर, इधर ईरान है, पाकिस्तान, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, जो भी है, है ना, किर्गिस्तान बॉर्डर नहीं लगाती, उज्बेकिस्तान है, तो एक तरीके से लॉक्ड है, है ना, चारों तरफ से। ये किसी भी वाटर बॉडीज़ को डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते, उसी को हम लैंड लॉक कंट्री कहते हैं। आई होप इतनी सी बात आपको समझ में आ गई होगी प्यारे बच्चों। नाउ अब थोड़ी सी और है फैक्ट इसके बारे में जानते हैं। ये जो आपका Afghanistan है, आपका क्या <laughs> मतलब Afghanistan जो है, यहाँ पे इम्पोर्टेंट ट्रेड रूट्स हैं। जैसे आपने सिल्क रोड के बारे में आपने सुना होगा, हम आगे देखेंगे, जो कि कनेक्ट करता है किसको, सदर्न एंड ईस्टर्न Asia को भी, साथ साथ किसको, यूरोप एंड मिडिल ईस्ट को, ठीक है। और Afghanistan जो है ये काफ़ी लंबे समय से यहाँ पे एम्पायर बिल्डर बिल्ड होते रहे हैं, बहुत सारे एम्पायर, बहुत सारे पॉलिटिशियन यूँ कह लो एक तरीके से यहाँ पे वॉर चलती रही है, है ना, पावर के लिए बहुत ही टाइम से, ठीक है। तो आप आज भी देखते हो कि किस तरीके से तालिबान ने कब्जा किया है, जो वहाँ की गवर्नमेंट थी Afghanistan घानी साहब की, अशरफ घानी साहब की, वो किस तरीके से बिखर के रह गई आफ्टर यूएसए के ब्लंडर की वजह से, बाइडन, जो बाइडन के ब्लंडर की वजह से। नाउ बहुत सारे लोग मारे भी गए थे, जिसमें उनके खुद के अमेरिकी सैनिक भी थे, आपने रिसेंट में देखा होगा, है ना, खुद के सैनिक भी मारे गए थे उनके एक ब्लंडर की वजह से। कितनी बड़ी मिस्टेक की है उन्होंने अपने पीरियड में, है ना, ये चीज़ आप सभी को पता होनी चाहिए। Now the modern boundaries of Afghanistan were establish in the late nineteen century. जो अभी की आपको बाउंड्री दिखती है ना, वो नाइनटीन सेंचुरी में इस्टेब्लिश की गई थी, है ना। क्यों ऐसा कैसे हुआ, इसको मैं आपको समझाता हूँ। बहुत टाइम से पहले जिस जिस तरीके से भारत, जो हमारा प्यारा भारत है, किसने कब्जा करके रखा हुआ था, ब्रिटेन के कब्जे में थे। ऐसे ही ब्रिटेन ने बाकी और भी कंट्रियों को कब्जा कर रखा था, है ना। ऐसे ही राइवलरी भी चल रही थी किसके बीच में, इंपीरियलिज्म की, ब्रिटेन और जारिस्ट रसिया। जो रसिया में किंग होते हैं उनको जार बोला जाता है, आप सभी को पता होगा, है ना, अगर आपने रसिया पढ़ा होगा तो। तो जो जारिस्ट थे रसिया से और जो ब्रिटेन के ब्रिटेन के इंपीरियल जो ब्रिटेन था, इनके बीच में आपस में होड़ लगी थी कि इसको कब्जा कर लेना है, ठीक है। आपने आ, चलो आपने पढ़ा होगा सेवनटीन नाइनटीन सेवेंटी नाइन के किस तरीके से ईरान और Afghanistan में भी किस तरीके से इन्फ्लुएंस बढ़ा था, तो वो चीज़ आप देख के रखना। और एक तरीके से इसको ग्रेव यार्ड भी बोला जाता है, क्योंकि बड़े से बड़े एम्पायर, बड़े से बड़े जो पॉलिटिशियन, बड़ी सी बड़ी पावर है ना, सब ध्वस्त रह के, जैसे सोवियत यूनियन का एक जो विघटन होने का मेन रीज़न है वो क्यों, क्योंकि वो Afghanistan की वॉर में लग गए थे, है ना, यूँ यूँ कह लो। तो यहाँ से भी एक तरीके से जो विघटन होता है सोवियत यूनियन का, यूँ कह लो, है ना, यूएसएसआर का, तो एक ये भी एक मेजर रीज़न है, आपको पता होना चाहिए, है ना। तो कोई भी कब्जा करना चाहता है, आ तो जाता है हर कोई Afghanistan में कब्जा करने के लिए एक पल के लिए, पर जो वहाँ पे तालिबान हैं उनसे लड़ना, वो एक गोरिल्ला टाइप की वॉर करते हैं, आप उनसे बच नहीं सकते, है ना। धीरे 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 आपको खोखला कर देते हैं। कोई सी भी कंट्री दस साल पंद्रह साल आप रह सकते हो, जैसे यूएसए खुद भी अपने सोल्जर को लेके वहाँ से काफ़ी टाइम तक रहा रहे वो लोग, और उसके बाद इवैक्यूएट कर लिया गया सारे सोल्जर को। तो उसी तरीके से एक बार सोवियत यूनियन भी आई थी यहाँ पे, और आपने देखा भी होगा किस तरीके से चाइना एंड आज का टाइम जो यूएसएसआर है, जिसको यूएसएसआर तो नहीं रहा, रसिया को कह सकते हो, है ना, किस तरीके से मदद कर रही थी किसकी, तालिबान की, किसके खिलाफ, अमेरिका, अमेरिकी सोल्जर एंड अमेरिका के खिलाफ। क्योंकि उस टाइम पे भी ऐसा ही हुआ था, अमेरिका ने सोवियत यूनियन के खिलाफ Afghanistan में ये जो तालिबान थे, किसके बनाए हुए हैं ये तालिबान, तालिबान स्वयं अमेरिका के के ही द्वारा बनाए गए थे। उस टाइम पे मॉडर्न टाइप के जो हथियार यूँ कह लो पाकिस्तान की के साथ मिल के इनको प्रोवाइड किए गए थे, इनको दिए गए थे हथियार, रॉकेट लॉन्चर दिए गए थे, किससे लड़ने के लिए, सोवियत यूनियन से लड़ने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ थी, आपको इतनी सी स्टोरी आपको समझ में आ गई होगी कि क्या चल रहा था। ग्रेट ब्रिटेन भी था एक बार के लिए, ग्रेट जो ग्रेट ब्रिटेन था, है ना, उससे आज़ादी भी मिल गई थी। वो हम सम, आगे देखेंगे कब ऑफिशियली आज़ाद हो जाता है Afghanistan ब्रिटेन से, है ना। तो इसको आपको याद रखना है, अगर आपसे पूछा जाए ग्रेवयार्ड किसको बोलते हैं, समथिंग कुछ ऐसा वर्ड मिलेगा तो Afghanistan ही है कि जहाँ पे बड़ी सी बड़ी बड़ा सा बड़ा एम्पायर आके नष्ट हो चुका है, ठीक है। तो ऐसे ही रुद्यार्ड किपलिंग ने भी एक टर्म दिया है ग्रेट गेम का, है ना, तो ये भी आपको ये टर्म पता होना चाहिए। Now last quarter of twentieth century, twentieth century जैसे आपको पता होगा, देखो क्वार्टर अगर डिवाइड करो तो एक सेंचुरी में हंड्रेड ईयर होते हैं, twenty five, twenty five, twenty five and twenty five, है ना। तो जो लास्ट ट्वेंटी फाइव ईयर थे, है ना, नाइनटी ट्वेंटी सेंचुरी के, यूँ कह लो नाइनटीन सेवेंटी फाइव से लेके नाइनटीन नाइन्टी नाइन के बीच का Afghanistan काफ़ी सफ़र किया इसमें, है ना। वहाँ पे बहुत ही ग्रेट सिविल वार हुए, जैसे मैंने बताया, किस चीज़ को लेके, एक ही चीज़ को लेके, पावर को लेके, मिलिट्री इन्वेजन हुआ, है ना, and occupation by Soviet Union 1979 से लेके 89 तक, 10 साल तक ये चीज़ चलती रही। सोवियत यूनियन, यूनियन के सोल्जर वहाँ पे आ गए थे, टैंक लेके आ गए थे, मिलिट्री इन्वेजन हो गया था वहाँ पे भी, जैसे मैंने बताया, किस चीज़ के लिए, क्योंकि वो चाहते थे कि Afghanistan जो है उसको क्या कर लिया जाए, ऑक्यूपाई कर लिया जाए। तो ये चीज़ आपको समझ में आना चाहिए, ये डेट याद रहना चाहिए। 10 साल आपको पता होगा, जैसे अभी मैंने बताया था 1979 में इन्वेजन कर दिया था किसने, सोवियत यूनियन की आर्मी ने वहाँ पे, है ना। जिस तरीके से आज आपने देखा होगा अमेरिकी सैनिक वहाँ पे रह रहे थे, वैसे ही वहाँ पे सोवियत यूनियन की आर्मी आके रह रही थी, और किससे, इन ये जो लड़ाके हैं, है ना, उनसे लड़ रही थी। तालिबा तालिबान यूँ कह लो तब इतना फॉर्म नहीं हुआ था, तब इतना फेमस नहीं था, क्योंकि आ, कोई फंड नहीं कर रहा था। बाद में धीरे धीरे अमेर अमेरिका ने, है ना, और पाकिस्तान की मदद से इनको फंडिंग मिली, हथियार मिले, वेपन, लड़ाई करने के लिए क्या चाहिए होता, पैसा और वेपन, इसके बिना आप कोई लड़ाई नहीं लड़ सकते, ठीक है।
क्योंकि जो फाइटर जेट आते थे सोवियत यूनियन के उस टाइम पे, उसको उससे आपको निपटने के लिए आपके पास लॉकेट लॉन्चर भी चाहिए होते थे, है ना। तो वो सारी चीज़ें प्रोवाइड की गई यूएसए और पाकिस्तान की मदद से। तो उन्होंने ही ये बीज बोया था और आज ही तालिबान उन्हीं के खिलाफ खड़ा भी हुआ। खिलाफ तो नहीं था, यूँ कह लो कि तालिबान के हाथों में जो मासूम जनता थी उनको सौंप के चली गई, है ना। खैर देखा जाए वो तो बात की बात है, वहाँ पे क्या चीज़ें चलेगी आगे, क्या होने वाला है Afghanistan का, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए ना। तो अब देखें, जैसे मैंने बताया कि धीरे ही धीरे नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी नाइन से लेके दस साल तक, एटीन एटी नाइन तक सोवियत यूनियन रही। उसके बाद सोवियन सोवियत यूनियन का जो विघटन है वो हो जाता है nineteen ninety one, nineteen ninety and ninety one के बीच में, है ना। अब 1996 एंड 2000 के बीच तक क्या होता है, यहाँ जिस तरीके से अलग अलग ग्रुप फॉर्म हो रहे थे, जिस तरीके से लड़ाके हो रहे थे, लड़ाके आ रहे थे, है ना, तो एक इस्लामिस्ट ग्रुप था, है ना, जो कि काफ़ी इन्फ्लुएंस था, है ना, और वेल फंडेड ग्रुप था। और इसको फंड कौन कर रहा था, एक इग्जाइली सऊदी अरबियन था। वो कौन था, जिसका नाम है ओसामा बिन लादेन। वो इस ग्रुप को फंड कर रहा था, जिसको आज किस नाम से जानते हो, तालिबान के नाम से। तो आज तालिबान इतना ही पावरफुल है, ठीक है। अगर ओसामा बिन लादेन होते तो डेफिनेटली मैं यूँ कह सकते तो वो आज लीडर होते हैं यहाँ के, है ना। नाउ क्योंकि 2011 में ही आपने देखा था ओसामा बिन लादेन को मार गिराया गया था पाकिस्तान में ही, है ना। अमेरिका अमेरिका ने ही मार गिराया था। और ऐसा क्यों किया था वो त, अमेरिका तभी हरकत में आता है जब उनका खुद का नुकसान होता है। नाइन इलेवन का आपको अटैक नहीं भूलना है, है ना। नाइन इलेवन का अटैक हुआ था, उस उस उसी के बदले में उन्होंने ये सारी चीज़ें, ओसामा बिन लादेन को ढूंढना, उनके लोगों को ढूंढ ढूंढ के मारना, है ना, ऑपरेशन चलाना, इस तरीके से उन्होंने ये चीज़ें शुरू की थी। नाउ आगे बढ़ते हैं, लेंदी नहीं करते video. The capital of Afghanistan is its largest city Kabul, है ना, काबुल के नाम से जानते हैं। तो जैसे मैंने आपको map में भी दिखाया था, ये है काबुल, आपको दिखेगा, है ना, प्रेजेंट टाइम आपने काफ़ी न्यूज़ में इसके बारे में सुना रहा होगा। तो अब देखें यहाँ पे काबुल में क्या है और चीज़ें देखेंगे या क्यों फेमस है काबुल भी। तो यहाँ पे एक सीरीन सिटी ऑफ मॉस्क्यू है, गार्डन है जो कि बनाया गया है किस टाइम पे, reign of the emperor Babur के टाइम पे, 1526 से लेके 30 के बीच में, है ना।
और जो कि फाउंडर रहे हैं मुगल डायनेस्टी के। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए History से ऐसे क्वेश्चन कि मुगल डायनेस्टी के फाउंडर या संस्थापक कौन थे, उसमें अगर आपको बाबर का ऑप्शन मिल जाए ना, आप आँख बंद करके टिक लगा देना, ठीक है। तो यही संस्थापक हैं बाबर के। तो जो कि मुगल डायनेस्टी इंडिया में जो आई थी वो भी इसी के संस्थापक हैं, ठीक है। And centuries and important interport on the Silk Road, ये तो मैंने बता ही दिया। आगे हम डिस्कस भी करेंगे किस तरीके से सिल्क रोड गया हुआ है न, जो कि कनेक्ट करता है यूरोप से, ठीक है, जो कि ट्रेड हुआ करता था बहुत प्रीवियस टाइम में। नाउ आगे तो अब देखते हैं सिल्क रोड। मैंने कहा था आपको मैं सिल्क रोड दिखाऊंगा। यह है आपको चाइना दिख रहा होगा, यह है हमारा, सबसे पहले अपने प्यारे भारत को देखो, ठीक है, यहीं से सारी चीज़ों को आपको देख के समझना है, ठीक है। ये है गंगेस और नर्मदा river आपको दिख रहा होगा, ये सिंध प्रोविंस है जो कि इधर है, इधर पाकिस्तान में है, इधर ये दिख रहा होगा, इधर पाकिस्तान बलूचिस्तान, इंडस river है ऐसे निकली हुई है यहाँ से। और नाउ ये हिंदू कुश माउंटेन वगैरह ये जो दिख रहा है, ये बल्ख सिटी एंड काबुल, ये सब Afghanistan में है। और ये अमू दरिया river ऐसे आपको दिखेगी, आगे हम देखेंगे पामीर, ये माउंटेन माउंटेन एंड ऑल। तो यहीं से पाकिस्तान चाइना की भी इधर ही बाउंड्री लगती है, है ना, Afghanistan से। तो ये पूरा सिल्क रूट है, संघाई शहर उस टाइम पे पेकिंग, बीजिंग को पेकिंग बोलते थे, है ना, ये संघाई, ये पूरा का पूरा यहाँ पे सिल्क का व्यापार करता था चाइना थ्रू दिस रूट. कहाँ? यूरोप से, यूरोप में, है ना, पूरा। और इंडिया में भी ये यहाँ से था, इलाहाबाद, प्रयागराज, दिल्ली एंड तक्षशिला, तक्षशिला जो कि प्रेजेंट टाइम Afghanistan में ही आता है। तो ये पूरा वेल कनेक्टेड रूट है, है ना, सिल्क रोड, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। गोबी डेजर्ट एंड ऑल जो कि चाइना में भी मिलेगा आपको, और कहाँ, मंगोल में भी मिलेगा। तो ये एक बार आपको सिल्क रूट के बारे में भी थोड़ा पता होना चाहिए, है ना। ताशकंद, ये आप बताओ आ, कौन सी कंट्री की कैपिटल है, ठीक है, आप जरूर बताओ मुझे। नाउ आगे चलते हैं, एक हिस्टोरिक प्लेस है दारुल अमन पैलेस, है ना। आज के तरीके से आपको ये दिख रहा होगा खंडहर टाइप का, बिल्कुल ये खंडहर हो चुका है आज के टाइम में, पहले ये बहुत खूबसूरत हुआ करता था, ठीक है। और जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ, ये ये तो दारुल अमन पैलेस की पिक्चर है, ये आपको देख लेना है, इसलिए लगा दिया ताकि आपको पता चले। तो काबुल के बारे में आप और जानते हैं, काबुल किस लिए फेमस है, हिस्टोरिकल गार्डन के लिए।
बाजार्स के लिए, पैलेसेस के लिए, जिससे कि एक पैलेसेस उनमें से मैंने लगाया है। गार्डन ऑफ बाबर, बाबर का भी मैं आपको गार्डन भी दिखा दिखा दूंगा, है ना। और लेट ट्वेंटी सेंचुरी में क्या होता है, ये सारी चीज़ें स्टॉप हो जाती हैं, सारी चीज़ें, है ना, क्योंकि पहले तो यहाँ पे टूरिस्ट भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे थे टूरिज़्म को भी, पर जिस तरीके से सिविल वॉर छिड़ जाता है Afghanistan में, इस तरीके से हालात बिगड़ जाते हैं, है ना। तो कौन चाहेगा वहाँ पे विजिट करना, है ना, जहाँ पे तालिबान हो, आपको पता हो तालिबान हो, आप जाओगे आपकी जान को खतरा है वहाँ पे, तो आप क्यों जाओगे वहाँ पे विजिट करने, है ना। तो वही सारी चीज़ें हैं। और इसी को देखते देखते जब एक टाइम पे जो मिडिल नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम पे, है ना, इस तरीके से यहाँ पे टूरिज़्म बढ़ा था एक टाइम पे, है ना। तो जिसको देखते हुए ये जो काबुल था, है ना, इस शहर को पेरिस ऑफ सेंट्रल एशिया के नाम से भी जाना गया था, इसको निकनेम कर दिया गया था पेरिस ऑफ सेंट्रल एशिया। अगर पूछा जाए किस शहर को आ, को जाना जाता, किस शहर को कहा जाता था, तो वो है काबुल। नाउ ये है बाबर का गार्डन जो मैं आप मैंने आपको दिखाया था, है ना, गार्डन्स ऑफ बाबर्स, बाबर का, है ना, ये आपको पता होना चाहिए। नाउ एक बार हम हमने पॉलिटिकल map देखा था, अब हम थोड़ा सा फिजिकल map समझते हैं यहाँ पे। तो mountain ranges देखेंगे, rivers देखेंगे मेजर, और आजू बाजू की कंट्री भी। तो ध्यान से देखिएगा, ये है हमारा प्यारा भारत, ठीक है। आपको हमेशा भारत के पर्सपेक्टिव से देखना है। ये है पाकिस्तान, और यहाँ पे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर भी है, जो कि ऑक्यूपाई कर रखा है पाकिस्तान ने, ठीक है, ये इधर। तो अब यहीं से देखते हैं, ये पाकिस्तान, यहाँ है खैबर पास, बहुत ही इंपॉर्टेंट पास है, जहाँ से व्यापार, इन्वेजन एंड ऑल सारी, यहीं से बाबर आया था इंडिया में भी, इस पास से ही, जो कि सफल हो गया था इंडिया आने में, आक्रमण कर दिया था सारी चीज़ें। तो ये पास बहुत इंपॉर्टेंट है, खैबर पास, आपको पता होना चाहिए। और यहीं से अभी भी ट्रेड चल रहा था पाकिस्तान के रूट के थ्रू इंडिया से, ठीक है, सामान जाया करता था। नाउ अब इसको भी बंद कर दिया गया है तालिबान के थ्रू। इंडिया क्या करता था, बेच नहीं कर, यूँ कह लो अपनी कोई चीज़ें बेच नहीं सकता था, बट यस यहाँ से खरीद जरूर सकता था। कुछ चीज़ें हैं जो सेल कर सकता था, था बाकी पाकिस्तान ने बैन कर रखा था कि आप बेच नहीं कर सकते। बट आप, क्योंकि देखो पाकिस्तान और Afghanistan के बीच में एक ट्रीटी हुई थी, उस ट्रीटी का श्योरली मुझे नाम नहीं पता, तो उस ट्रीटी में यही होता कि पाकिस्तान Afghanistan को मना नहीं करेगा इसके इस रूट को यूज़ करने के लिए, इंडिया में व्यापार करने के लिए, है ना। यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो इंडिया यहाँ से परचेज करता है, है ना।
नाउ अब देखते हैं, ये है काबुल। आपको हमेशा काबुल को ध्यान में रखना है, कैपिटल, ठीक है। ये भारत, ये पाकिस्तान है, ठीक है, और ये ताजिकिस्तान, आजू बाजू में नॉर्थ साइड में उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, और ये है ईरान, है ना। नाउ ये काबुल आपको पता होना चाहिए। मोस्टली जो है माउंटेन रीजन है, आपको ये ये मैं बता दूं, इसीलिए जो यहाँ पे तालिबान है ना वो सक्सेसफुल है लड़ाई करने में किसी से भी, है ना। तो नाउ ये है हिंदू कुश mountain range, बहुत ही फेमस mountain range है, ये आपको ध्यान रखना है। और दूसरा आपको एक ये है प्रोम प्रोपा मिसुस mountains range है ना, ये पूरा ये पूरा रेंज है, है ना। नाउ ये है हेलमंड river, आपको दिख रहा होगा ये पूरा इधर, यहाँ पे डेजर्ट भी है, रेगिस्तान डेजर्ट आपको दिख रहा होगा, रेगिस्तान रेगिस्तान रेगी रेगिस्तान ऐसे है ना, Afghanistan रेगिस्तान, यहाँ पे एक डेजर्ट भी है। और ये है हरी river, आपको दिख रहा होगा। और एक और river आएगा जो तुर्कमेनिस्तान मोस्टली लाई करता है, उज्बेकिस्तान में भी गया है, अमुर river है ना, वो भी हम देखेंगे यहाँ पे किस तरीके से। अभी आप फिजिकली map ये आप समझिए, हिंदू कुश mountain range काफ़ी बड़ा है, ये है पामीर माउंटेन, और यहीं से ये आपको पूरा दिख रहा होगा, ये यहीं से ये जो पास है ये चाइना से कनेक्ट करता है, है ना। और यहीं से चाइना चाइना क्या कर रहा है, चाइना पाकिस्तान सीपेक कॉरिडोर बन रहे हैं, हाईवेज, रोड एंड रोल, तो ये सारी चीज़ें बना रहा है, पाकिस्तान में डेवलप किए जा रहे हैं, ठीक है। नाउ आई होप ये सारी चीज़ें आपको इतना समझ में आ गई होगी, है ना। फिजिकल map आपको समझ में आ गया होगा, फिजिकल फीचर ऑफ Afghanistan समझ में आ गया। Afghanistan बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, इसलिए हम इसको डिटेल में पढ़ रहे हैं। और आगे भी जो लेक्चर आएंगे उसमें भी हो सकता है आपको कुछ चीज़ें मिलेंगी, है ना। नाउ आगे बढ़ते हैं। अगेन एक map और है, ये पॉलिटिकल map है, एक तरीके से कह लो पॉलिटिकल प्लस फिजिकल map है। तो ये है हमारा प्यारा भारत इंडिया, है ना। और ये इंडस river आप देख रहे होगे जो पाकिस्तान में है। ये है खैबर पास, इस पास को याद रखना है, काबुल है। यह है पंजीर वैली, बहुत फेमस वैली है पंजीर वैली, आ, है ना, पंजशीर वैली या पंच पंजशीर आपने सुना होगा, जहाँ पे अभी किसके भी बीच जो पंजशीर के सैनिक हैं वहाँ पे और तालिबान के बीच में फाइट भी चल रही है। यह हिंदू कुश mountain range, ये बमियान फेमस शहर है, है ना। मज़ार शरीफ, ये भी आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे है लाया है करता है। ये है जलालाबाद, ये है गजनी, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट शहर है इनके, ये आपको पता होना चाहिए। ये है हरी river, है ना, हैरात एंड ऑल, वो चीज़ आप देखना। बट ये गजनी, बमियान, काबुल, मज़ार शरीफ, है ना, ये क्या है आप ये पता होना चाहिए। डेजर्ट है क्या है वो आप आगे भी समझेंगे, ठीक है, हम अभी देखेंगे। आमू दरिया river, ये किस तरीके से है पूरा है ना, किस तरीके से यहाँ से फ्लो हो रही है वो भी आप अभी समझेंगे। अभी बस आप देखो अमू दरिया river कहाँ है map पे, ठीक है। उसके बाद हेलमंड जो river है वो कहाँ पे है, कैसे अब किस तरीके से है, कंधार कहाँ है, गजनी कहाँ है, काबुल कहाँ है, है ना, मज़ार शरीफ कहाँ है, ये सारी चीज़ें आप ध्यान से देखिए, प्रैक्टिस कीजिए, है ना। पंजशीर वैली कहाँ है, नाउ खैबर पास कहाँ है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं। देखो एक चीज़ और आपको हेल्प हेल्प होगा आपको समझने में, ठीक है। ये जो map पे इंटीग्रेशन होते हैं, है ना, तो जैसे जैसे डार्क जाएगा वहाँ पे माउंटेन रीजन ज़्यादा है, ज़्यादा स्टीप हो जाएगा। जैसे यहाँ पे डार्क ग्रीन है, जहाँ पे बहुत ही स्टीप माउंटेन है यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे लाइट है थोड़ा सा कम स्टीप होगा, फिर और आएगा तो थोड़ा सा आपको वैली टाइप में मिल जाएंगे, जैसे आपको दिख रहा होगा इस कलर में वैली एंड ऑल, है ना। वैली किसे बोलते हैं, जो दो माउंटेन के बीच में जो आपको एक तरीके से प्लेन मिल जाए, है ना, जहाँ पे उपजाऊ ज़मीन होती है, सारी चीज़ें वैली टाइप होती हैं। ये चीज़ आपको समझना है, ये भी है यहाँ पे। तो ऐसे प्लेट्यूज़ भी मिलेंगे यहाँ पे, तो ये भी आपको दिखना है। लो हिल्स mountains है ना, तो ये पूरा लो रीजन है, हिल्स हैं यहाँ पे, फिर ये पूरा पूरा ये माउंटेन, पूरा का पूरा माउंटेन रीजन है, ठीक है। I hope इतनी सी सारी बात आपको समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं ना, हम इतनी कंपोजिशन देख लेते हैं कि Afghanistan में ये 2004 का डेटा है, करंट का डेटा नहीं है, क्योंकि इस तरीके से जिस तरीके से सिविल वॉर चल रही है, जिस तरीके की कंडीशन है Afghanistan में, वहाँ पे ऑफिशियली सर्वे प्रॉपर वे में कंडक्ट नहीं कराया जा सका, ना ही कभी प्रॉपर हो, हो पाया। 2004 में हो पाया था जिसका डेटा रहा है, है ना। तो ये ब्रिटेनिका का डेटा लिया है मैंने। तो अब यहाँ पे देखिए पश्तून जो है, है ना, जिनकी संख्या कितनी है, 42% है। और एक बार के लिए आप कमेंट करके मुझे बताएं Afghanistan की टोटल पॉपुलेशन अभी करंट टाइम में कितनी है। नाउ ताजिक जो पीपल है 27% है। एटलीस्ट आपको तीन एथनिक कंपोजिशन पता होनी चाहिए। 42% अराउंड पश्तून है, ताजिक जो पीपल है 27%, ये जो हजारा हैं और उज़्बेक हैं ये 99% कैरी करते हैं। तो एक माइनॉरिटी ग्रुप में भी आ रहे हैं, माइनॉरिटी होते हैं ना जो जो कम पीपल कम पीपल की जनसंख्या होती है उनको माइनॉरिटी में डाल दिया जाता है। तो हज़ारा और उज़्बेक उज़्बेक जो पीपल हैं एथनिक ग्रुप के हैं वो उनके नाइन नाइन परसेंटेज है। ये 2004 के हिसाब के डेटा है। हो सकता है ये जो हज़ारा पीपल हैं ये और भी कम हो गए हों, है ना। नाउ आगे बढ़ते हैं। The people of Afghanistan from a complex mosaic of ethnic and linguistic group, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे कल्चर और लैंग्वेज को भी देखते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे जिस तरीके से इनकी एथनिक कंपोजिशन है तो किस तरीके की लैंग्वेज बोली जाती है यहाँ पे मोस्टली। तो यहाँ पे देखा जाए मेनली जो पोस्तो एंड जो पर्सियन, जिसको यहाँ पे Afghanistan में दरी के नाम पे जान, दरी के नाम से जानते हैं, है ना, ये दोनों ही लैंग्वेज बोली जाती है और जो कि इंडो यूरोपियन लैंग्वेज से बिलोंग करती है और दोनों ही ऑफिशियल लैंग्वेज हैं अभी तक रही। अब देखो तालिबान की सरकार चेंज कर दे उसका मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ दोस्तों, बट अभी तक जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी पोस्तो एंड पर्सियन दरी, पर्सियन मिल जाए या दरी मिल जाए, हो सकता है आपको ऑप्शन में पोस्तो एंड पर्सियन मिले या पोस्तो एंड दरी मिले, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है ऑफिशियल लैंग्वेज को लेकर Afghanistan की। तो ये ऑफिशियल लैंग्वेज है, है ना, कंट्री Afghanistan की। Now more than two fifth of the population speak Pashto, जो टू मतलब फाइव में से दो लोग जो मिलेंगे आपको पोस्तो, पोस्तो जैसी लैंग्वेज बोलते हुए मिलेंगे। हालांकि देखा जाए जो अलग अलग डायलेक्ट वाले भी हैं, जो पर्शियन के अलग अलग डायलेक्ट भी हैं, जनरली जिसको दरी के नाम से मैंने अभी बताया ये लैंग्वेज बोली जाती है, वहाँ के लोग बोल, बोलते हैं। और number of dialect are spoken among the Tajik Hazara जो पीपल हैं उनमें भी अलग अलग लैंग्वेजेस बोली जाती हैं। ऐसे ही किजिलबास जो पीपल हैं including dialect that are more closely akin to Persian spoken in Iran, जिसको फारसी जैसे फारसी पर्सियन है ना, ऐसे ही फारसी, तो इस तरीके से जो ताजिक पीपल जो ताजिक तजाकिस्तान से जो आसपास की जो बाउंड्री है या है जो आसपास की लगते हैं जो वहाँ से लोग हैं, तो वो लोग ताजिक कहलाते हैं ना, तो वो ताजिक लैंग्वेज भी बोलते हैं। तो जो मेनली आपको याद रखना है कि कौन कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है, ताजिक भी बोली जाती है, जी हाँ। दरी जो पर्सियन पर्सियन की लैंग्वेज की एक फॉर्म है दरी लैंग्वेज, वो भी बोली जाती है। नाउ पोस्तो एंड जो दरी है वो ऑफिशियल लैंग्वेज है, बिल्कुल जी हाँ, ये आपको पता होना चाहिए। तो एटलीस्ट इतना तो आपको पता होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए लैंग्वेज और एथनिक कंपोजिशन को लेके, बिल्कुल भी गड़बड़ी नहीं करनी है आपने। नाउ आप थोड़ा रिलीजियस एफिलिएशन या यूँ कह लो रिलीजियस कंपोजिशन देख लेते हैं। यहाँ पे किस तरीके की माइनॉरिटी है, किस तरीके से मेजॉरिटी है रिलीजन रिलीजन की। तो जो सुन्नी मुस्लिम, आपको पता होगा मुस्लिम में भी शिया एंड सुन्नी मुस्लिम होते हैं ना, तो उनकी अलग अलग आइडियोलॉजी है, मेथोडोलॉजी है जिस पे वो बिलीव करते हैं। उसी आइडियोलॉजी के बेस पे उन्होंने आ, मुस्लिम धर्म में भी दो धर्म बना रखे हैं, सुन्नी और शिया मुस्लिम। यहाँ पे जो भी मुस्लिम भाई लोग होंगे वो बेटर बता सकते हैं कि क्या डिफरेंस है सुन्नी मुस्लिम और शिया मुस्लिम में, ठीक है।
नाउ जो 80% जो पॉपुलेशन है वो क्या है यहाँ पे, सुन्नी मुस्लिम है, और जो मेजॉरिटी है 19% की वो है सुन्नी मुस्लिम की, और बाकी जो अदर है 1% जिसमें सिख कह लो, है ना, तजिक हैं, हजारा हैं, अलग जो एथनिक सिटी के हैं वो लोग हैं यहाँ पे, है ना। जो सिया एंड सुन्नी जो मुस्लिम हैं उनका मेजर कंपोजिशन आपको ये देख लेना है, 2009 का डेटा है, हो सकता है ये अपडेट हो करंट टाइम में, आप देख लेना। तो आसपास ही मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 5 या 10% कभी कम नहीं होगा, ना 10% बढ़ेगा, ठीक है। ये बात आप ध्यान रख लेना। आपको पता होना चाहिए मेजोरिटी जो है सुन्नी मुस्लिम की है, ये 75 टू 80 के परसेंट के बीच में लाए कर सकती है। दूसरा जो सुन्नी मुस्लिम है वो 19% के बीच में लाए कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आई होप इतनी सी बात सारी चीज़ें आप सभी को क्लियर होगा। और अगर आप सभी को कोई डाउट हो ना, आप कमेंट में कमेंट कर सकते हो, मैं सभी के कमेंट को पढ़ता हूँ और डेफिनेटली मैं कोई भी डाउट होगा, कोई भी क्वेश्चन होगा, कोई भी आपकी क्वेरी होगी, उसको सॉल्व किया जाएगा possibly. Now the foremost foremost sport in term popularity in, अगर देखा जाए स्पोर्ट की बात करें, सीधी सीधी सी बात, यहाँ पे एक स्पोर्ट है, यूँ कह लो नेशनल स्पोर्ट या बोल लो ट्रेडिशनल स्पोर्ट जो प्ले किया जाता है यहाँ पे, जो खेलते हैं, है ना, वह है बुचखासी के नाम से मिलेगा, गेम ऑफ बुचखासी। ये क्या है अभी मैं बता, बताता हूँ। इंग्लिश टर्म देखें, गोट ग्रैबिंग गेम। इसमें क्या होता है, एक ग्रुप होता है लोगों का जो घुड़सवारी करते हैं और साथ में गोट की जो गर्दन को अलग कर देते हैं, जो धड़ होता है उसको लेके, जिस तरीके से आप देखते हो ना फुटबॉल को लेके भागते हैं चेज करते हुए गोल पोस्ट में गोल करते हैं, ऐसे इस तरीके का ही गेम होता है। इनको क्लियरली मुझे भी नहीं पता पूरी पूरी तरीके से, मैंने गेम नहीं देखा सीरियसली, जो मैंने पढ़ा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो बुजखासी इस, इसी तरीके का गेम है और मैं इस तरीके से बता रहा हूँ ताकि आप याद रखो, इस तरीके से रिलेट कर पाओ फुटबॉल के तरीके से कि उनको भी गोल करना होता है ना, उसकी धड़ को ले जाके वो घुड़सवारी करते हुए। तो अभी हम इसकी पिक्चर भी आपको दिखाने वाले हैं, मैं आपको दिखाई देता हूँ। ये देख रहे हो इस तरीके से, इसमें दो टाइप के पूरे दो अलग अलग ग्रुप होते हैं, आपको ये दिख रहा होगा। गोट होता है, इसका धड़ आ, सर अलग होता है, सिर्फ धड़ होता है और गोल करना होता है, ठीक है। तो इस तरीके का गेम है बुजखासी, जिसको बोलते हैं गेम ऑफ बुजखासी, जो काफ़ी फेमस है यहाँ पे। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। अगर गेम से रिलेटेड, स्पोर्ट्स से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया तो यही पूछा जाएगा Afghanistan से। नाउ अब बात आती है कि ये रिपब्लिक कब बना था। अब रिपब्लिक कैसे बना था ये तो मैं नहीं बता पाऊंगा क्योंकि बहुत ही टाइम कम है, ठीक है। तो आप फैक्ट एक तरीके से देख लो, आपको पढ़ना हुआ आप थोड़ा सा गूगल कर लीजिएगा, ठीक है। It became republic on seventeen July 1973 में। नाउ करेंसी क्या थी अभी? अफगान अफगानी। अब वो अपनी खुद की करेंसी तालिबान डिक्लेयर कर दें वो बात अलग है, ठीक है। अभी के लिए अफगान अफगानी है, जो आपके एग्जाम में भी आएगा। I mean doubt doubtless question आएंगे कि कन्फ्यूजन ना रहे, ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे कि अब गवर्नमेंट किसकी हो गई है, तालिबान में कौन प्रेसिडेंट है या प्राइम मिनिस्टर, ऐसा कुछ ही नहीं पूछा जाएगा, है ना। डाउटफुल क्वेश्चन कोई नहीं आएंगे। नाउ सोवियन सोवियत अफगान वॉर कब हुआ था? मैंने एटलीस्ट आप डेट और मंथ ना याद कर पाओ, ईयर याद कर सकते हो, 1979 से लेके 1989, जो कि 10 साल तक चलती रही थी, है ना। तो अगर डेट याद रखनी है, दिसंबर 24 से लेके फेब 15 तक रही थी। नाउ यहाँ का जो हाईएस्ट पॉइंट है वो है नौसाक, जो कि 7492 मीटर है, हाई हाईएस्ट हाईएस्ट पीक है, ठीक है। ये मैं आपको नौसाक दिखाता हूँ, ये मैंने मैप आपको दिखाई दिया था, ठीक है। और नौसाक, जस्ट होल्ड, नौसाक, wait a minute, Nausak, Amu river, where is Nausak? ये है पूरा आपका, ये river का है map. Wait, yes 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 yes, के पंजर वैली के अंदर पूरा हैरत कौन सा कहाँ गया map? ये here is, yes yes, ये map है, मैं भूल गया था कहाँ गया वो map. तो ये ये जो पॉइंट आपको दिख रहा होगा ना, ये पामीर के पास और ये हिंदू कुश माउंटेन के पास, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ये पाकिस्तान से पूरा लगता हुआ है यहाँ पे पूरा। ये है नौसाक, जो कि 7492 मीटर्स पे है। map पे मत भूलिएगा, ठीक है। अगर पूछा जाए तो आप हाईएस्ट पॉइंट बता सकते हो, ठीक है। नाउ हम आगे आते हैं, पीछे चला गया था map. नाउ आपको मैंने नौसाक बता दिया, highest point. Lowest point point जो है अमूर river, जो अमूर दरिया है वो वहाँ उसके पास है जोरहान। तो ये शायद मैंने map नहीं किया हो map, तो आप एक बार map पे जाके देखिएगा ये map पे कहाँ पे लोकेट करता है, ठीक है। अमू river दरिया मैं आपको अभी दिखाता हूँ अमू river कहाँ है। नेशनल एनिमल क्या है? स्नो लेपर्ड। लेपर्ड आप सभी ने देखा होगा, तो एक स्नो लेपर्ड भी होता है जो कि यहाँ का नेशनल एनिमल है।
नेशनल बर्ड क्या है? गोल्डन ईगल, ये सब पता होना चाहिए। Snow leopard, snow leopard, golden eagle, national bird, national dish जो है काबुली पुलाव। नाउ ये एक सीन है जो कि तुर्कमेनिस्तान से देखा गया था और वहाँ से पिक्चर ली गई है किसकी, जो अमू दरिया river है उसकी है पिक्चर, ठीक है, इवनिंग पिक्चर। तो अमू दरिया river भी मैं आपको दिखा देता हूँ मेजरली। ये आपको कजाकिस्तान दिख रहा होगा, ठीक है, ये है किर्गिस्तान और फिर ये है आपका Afghanistan यहाँ पे, जो कि मे मेजरली जो है उज्बेकिस्तान में से लाया करता है पूरा अमू river. इधर पूरा आपको दिख रहा होगा, ये है पंज एंड ऑल, तो ये चीज़ आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये है ताजिकिस्तान आपको दिख रहा होगा, ये Afghanistan. तो यहाँ पे आ, कुछ जो पोर्शन है पूरा बाउंड्री आपको दिख रही होगी ऐसे, तो यहाँ पे ऐसे लाया करता है ये अमू river. लॉन्गेस्ट जो river है वो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। अब सभी के माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि लॉन्गेस्ट river क्या है ना, कौन सी है Afghanistan की, वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अभी इतना इतनी बात यार याद रखनी कि अमू दरिया river भी है, ठीक है, यहाँ पे ना। अगेन river देखना है तो जो कि मेजरली जो लाए करते हैं हरी river और हेलमंड river, यही एकमात्र river है हेलमंड river जो कि लॉन्गेस्ट river है Afghanistan की, ठीक है। ये आपको याद रखना है, आप इसको याद रख सकते हो इस map के थ्रू से, ठीक है, कि कहाँ से किस तरीके से लाया कर रही है, इसके बारे में हम थोड़ा और पढ़ेंगे। तो अमू दरिया river के बारे में देखा तो इसको अमू के नाम से जानते हैं, अमू river के के नाम से जानते हैं, है ना। ये एक मेजर river है कहाँ की, सेंट्रल Asia की, है ना, एंड Afghanistan की बहुत ही मेजर river है, इसलिए मैंने आपको बताया। और कहाँ तक राइज करती है, rising in the Pamir Pamir mountains. मैंने आपको पामीर mountains दिखाया ना, यहाँ पे पामीर राइजिंग है ना, पामीर माउंटेन जो कि north of the Hindu Kush mountain, ये हिंदू कुश माउंटेन के नॉर्थ में है पामीर माउंटेन, और इसके पूरे नॉर्थ में भी है यहाँ पे, है ना, मैंने आपको दिखाया था अभी। सो, इस तरीके से ये अमुदरिया river जो है फॉर्म होती है, ये कॉन्फ्लुएंस होती है, यूँ कह लो जंक्शन है टू river का, है ना। किसके, कौन से टू river, वक्स एंड पंच, मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे माउंटेन में, ये है वक्स, एक ये है पंच अमू, है ना, जहाँ पे ये जंक्शन है, यहाँ पे मिलती है यहाँ पे river अमुदरिया, ठीक है। तो I hope ये चीज़ अभी आपको क्लियर हो चुकी होगी। नाउ ये चीज़ आपको पता चल गया। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कुछ तिगोर वया बाल का नेचुरल नेचुरल या नेचर रिजर्व भी है जो कि आपसे पूछा नहीं जाएगा, तो इसलिए इसको हम नहीं देखेंगे। और अरल जो अरल सी है और कहाँ पे ये फ्लो कर, करती है बाकी जो है वो हम देख लेते हैं। तो अरल सी के बारे में मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो अमू दरिया river है, कहाँ से, मैंने आपको बताया कि कहाँ से, यहाँ से पामीर माउंटेन से लेके पूरा इधर और नॉर्थ ऑफ हिंदू कुश माउंटेन से लेके पूरा उज़्बेकिस्तान में है, है ना। ये मेजर river है कहाँ की, Afghanistan की भी। और कहाँ पे जाके अरल जो सी है, है ना, और सी के नाम से सी मत समझ लेना, है ना, नहीं तो <laughs> आप समझ लो ये सी है, तो ऐसे कैस्पियन सी है, सी नहीं है वो लेक है, है ना, तो ऐसे ही अरल सी है। तो ये चीज़ आपको देखना है, और यहीं पे जाके पूरा ड्रेन कर देती है अपने पूरे पानी को, है ना। ये आपको क्लियर map पे यहाँ पे विजिबल होगा अरल सी यहाँ पे। ये है कैस्पियन सी, आपको ये भी देख ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये है पूरा ईरान का हिस्सा। नाउ अगेन नेशनल डांस बोलो या डांस बोलो, अट्टन है। अट्टन मैं आपको दिखा देता हूँ, खैर मैंने अट्टन खुद नहीं देखा है किस तरीके से डांस, बट एक तरीके से आप यूँ समझ लो ट्रेडिशनल डांस होता है, फोक डांस, खासकर शादी ब्याह वहाँ पे Afghanistan में बहुत ही पॉपुलर डांस है अट्टन। अगर पूछा गया तो आपको पता होना चाहिए व्हाट इज़ अट्टन, वहाँ पे दे दिया गया है, वहाँ पे लिख देंगे ट्रेडिशनल डिश फूड है, या यूँ कह लो ट्रेडिशनल डांस है, ट्रेडिशनल म्यूजिक है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। तो आपको पता होना चाहिए ट्रेडिशनल जो है ये एक डांस है जो कि ओरिजिनेट कहाँ हुआ है, Afghanistan में ही, और बहुत ही पॉपुलर है। ड्यूटी इस popularity and significance of this dance, और ये एक नेशनल डांस है कहाँ का, Afghanistan का, है ना, कंट्री का। आज जो प्रेजेंट टाइम में Afghanistan है वहाँ का ये नेशनल डांस है, ठीक, ये आपको पता होना चाहिए। नाउ लॉन्गेस्ट river मैंने आपको बता ही दिया, हेलमंड river है, नेशनल एंथम मिली सरूद, है ना, जिस जिसको इंग्लिश में बोलते हैं गॉड इज़ ग्रेट। अगर आपको सुनना है आप सुन लीजिएगा, बट ये चीज़ आपने नहीं भूलनी है, आपको पता होना चाहिए। नाउ स्टोरी ऑफ काबुलीवाला रविंद्रनाथ टैगोर जी द्वारा लिखी गई एक क्लासिकल लिटरेचर बुक है जो कि बच्चों के लिए है ना। और आपको पता है रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं वो नोबेल प्राइज़ विनर भी रहे हैं, है ना, ऑथर जो कि इनके इसके ऑथर हैं काबुली वाला का। अगर ये पूछा गया, क्योंकि बहुत ही फेमस लिटरेचर है, पूछा जा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए राइटर का नाम, ठीक है। नाउ जो कि फेमस सिटीज़ मैंने आपको पहले ही map करा दिया है, काबुल, बमियान, गजनी एंड बल्ख। तो एक बार मैं और आपको आ, map करा देता हूँ कहाँ पे। ये है Afghanistan का map. यहाँ पे आपको काबुल आ, के, आ, के तरीके से देखना है। ये है यहाँ पे काबुल, ये है गजनी, ये है बल्ख, है ना, तो ये है बमियान। ये बहुत ही मेजर शहर हैं, इनके बारे में आप थोड़ा थोड़ा फैक्ट किस लिए फेमस है वो जरूर आप पढ़ लेना, ठीक है। नाउ हम हेलमंड river की बात कर लें, कहाँ पे लाया करती है, यूँ देख लो। जो कि मैंने बता दिया कि ये लॉन्गेस्ट river है Afghanistan की, है ना, और प्राइमरी वाटर सेट है Afghanistan के लिए, है ना, फॉर यूँ कह लो जो सिस्तान बेसिन है, है ना। बेसिन क्या होते हैं, बेसिकली जो किनारा होता है, है ना, जहाँ से फ्लो होती है river, आसपास की बहुत सारी ज़मीन उपजाऊ होती है। आपको पता होगा ना, जहाँ से नदियाँ यूँ गुजरती हैं तो आसपास के जो लैंड होते हैं इरिगेबल होते हैं, जिन पे एग्रीकल्चर किया जा सकता है। तो और यूँ देखें ये जो हेलमंड river है तो इसका जो कुछ पार्ट जो है ना वो ईरान में भी है। तो ये Iran part of the river is in Iran too. Iran में भी यूँ कह लो सिंपल सी लैंग्वेज में ईरान में भी ये लाया करता है हेलमंड river. तो ये यहाँ की लॉन्गेस्ट river है। नाउ डांस के बारे में मैंने बता ही दिया, अट्टन डांस क्या है, कहाँ से कैसे ओरिजिनेट हुआ है, ये आप देख सकते हो। और कुछ लास्ट स्लाइड है इस वाल इस पार्ट की, इसको हम थोड़ा से और अच्छे से डिस्कस करेंगे, समझेंगे और समझेंगे आसपास की आजू बाजू कंट्री के बारे में, Afghanistan के बारे में। Now New Jerusalem monastery is located in Moscow. आप कहोगे सर पढ़ा तो आप Afghanistan रहे थे, मिडिल ईस्ट, आप मॉस्को कैसे पहुंच गया सर? देखो भैया जो मिल जाए आप अभी पढ़ लो, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने डाला है, ठीक है, इसी बहाने आप पढ़ भी लोगे। तो ये एक मोनेस्ट्री है, किस तरीके की मोनेस्ट्री है वो अब अभी हम देखेंगे। एक ऑर्थोडॉक्स यूं कह लो चर्च है, है ना। आप मैंने आपको जब फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ा रहा था, जर्मनी जर्मनी भी पढ़ा पढ़ाया था, तो उसमें मैंने चर्च के टाइप बताए थे, और ऑर्थोडॉक्स चर्च, कैथोलिक चर्च, है ना, प्रोटेस्टेंट चर्च क्या होते हैं, कैसे होते हैं, वो सब मैंने आपको बताया हुआ है। तो ऐसे रसिया में यूँ कह लो जो चर्च है मोस्टली वो ऑर्थोडॉक्स ऑर्थोडॉक्स चर्च होते हैं। वो कैसे बनते हैं, वो भी बिलीफ एंड आइडियोलॉजी के बेस पे इस तरीके से चर्च को बनाए गए हैं। नाउ चलो मैं आपको पहले चर्च ही दिखा देता हूँ। यह है खूबसूरत सा ये चर्च है ना, ये एक मोनेस्ट्री है जिसके नाम से जानते हैं major monastery of the Russian Orthodox church in Moscow. बहुत ही फेमस है, अगर ये पूछा जाए तो ये आपको पता होना चाहिए। न्यू जेरूसलम मोनेस्ट्री कहाँ पे लाया करती है? अगर आपको जेरूसलम मिल जाए ऑप्शन में, पैलेस्टीन मिल जाए, मॉस्को मिल जाए, तो आप मॉस्को को एलिमिनेट मत कर देना कि अरे ये तो कहीं से जेरूसलम आपने नाम देखा, अरे ये तो जेरूसलम में पक्का होगा, तो आप मतलब आपको लॉलीपॉप देने की कोशिश करेगा एग्जामिनर, है ना। इसी तरीके से आपको लॉलीपॉप नहीं लेना है, तो आपको पढ़े रहोगे तभी आपको मज़ा आएगा एलिमिनेट करने में भी, ठीक है। तो मॉस्को में है, नाम पे मत जाना जेरूसलम मोनेस्ट्री। आपने देखा है यहाँ पे न्यू जेरूसलम मोनेस्ट्री है तो आपने नहीं पढ़ा, आपको लगेगा कि ये जेरूसलम नाम है तो पक्का जाहिर सी बात जेरूसलम में है, बट ऐसा कुछ नहीं है। ये रसिया में है, रसिया के कैपिटल शहर में है, मॉस्को में, ठीक है। ये मैंने बता दिया, बाकी की चीज़ें जो यहाँ पे लिखी है बकवास है, उसको मत ध्यान दो। आगे पढ़ते हैं।
नाउ द खैबर पास अभी मैंने आपको दिखाया था कहाँ पे है, क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी मैंने बताया। यहीं से इकोनॉमिक कॉरिडोर कैपेक भी बनाया गया है जो कनेक्ट करता है पाकिस्तान एंड Afghanistan को, जो कि एक ट्रेड रूट है आपस में व्यापार करने के लिए, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए कैपेक क्या है, है ना, ये सारी चीज़ें और भी हम देखेंगे। दस्ते कबीर अभी मैं आपको मैप पे दिखाने वाला हूँ, also known as great salt descent. तो डिसेंट ना समझो, ग्रेट सॉल्ट डेजर्ट बोल सकते हो, है ना, एक तरीके से डेजर्ट है, मरुस्थल है, है ना पूरा। ये आपको देखना है कहाँ पे लाई करता है, मिडिल ऑफ ईरानियन प्लेटू। ये आपको Afghanistan में नहीं मिलेगा दस्ते कबीर, ये मिलेगा आपको ईरान में, ठीक है। अब Afghanistan एक बार के लिए निकाल दो, इसीलिए मैंने बोला था ये मिक्स लेक्चर रहेगा मिडिल ईस्ट के, कोई से भी कंट्री का कोई सा भी क्वेश्चन कहीं पे भी आएगा आपको गेट करना है। नाउ दस्ते कबीर के बारे में देखते हैं थोड़ा सा, ठीक है। दस्त एक कबीर, ये है ईरान का मैप, आपको दिख रहा होगा। आजू बाजू की कंट्री देख लें, पाकिस्तान, Afghanistan, तुर्कमेनिस्तान, है ना, और ये आपको दिख रहा होगा दस्ते कबीर पूरा, ये पूरा आपको दिख रहा होगा, है ना। दस्ते लुट, ये भी एक डेजर्ट है, ये भी आपको पता होना चाहिए कि ईरान में ही है। अगर ऑप्शन में कभी पूछ लिया जाए दस्ते लुट कौन सी कंट्री में लाया करता है, ईरान, Afghanistan, है ना, सऊदी अरबिया, इराक, तो आपको सही ऑप्शन पे टिक लगाना है। ऊपर आपको कैस्पियन सी दिख ही रहा होगा। तो ये है दस्ते कबीर, काफ़ी फेमस है। और अब हाईएस्ट माउंटेन आपको मैं दिखाई देता हूँ, माउंट दामवंद, जिसकी हाइट है 5610 मीटर, है ना, जो कि ईरान की हाईएस्ट पीक पॉइंट है दामवंद, है ना, ये आपको पता होना चाहिए। तो दस्ते कबीर के बारे में मैं, जैसे मैंने बताया, एक ग्रेट साल्ट सॉल्ट डेजर्ट है और ये लार, लार्ज डेजर्ट है जो कि middle of the Iranian plateau में है, ठीक है। और इसकी लेंथ देख लें, टोटल लेंथ जो है अबाउट 800 किलोमीटर लॉन्ग है, ठीक है। और इसकी विड्थ देखें तो 320 किलोमीटर का है। और टोटल सरफेस एरिया देख लिए लिया जाए seven seventy seven thousand six hundred square kilometre में है, ठीक है, जो कि इसको बन, बनाता है वर्ल्ड का ट्वेंटी फोर्थ लार्जेस्ट डेजर्ट, ठीक है। आ, चलो आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेजर्ट का नाम बताएं, ठीक है। आप सीक्वेंस वाइज में बता दें, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीन आप बताएंगे, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। आगे बढ़ते हैं, अपने फैक्ट की तरफ आते हैं। Now Khuzestan plains, lowland plains is located in Iran. ये जो खुजेस्तान प्लेन्स है ना, ये भी इरिगेबल लैंड एरिया है जहाँ पे खेती करना संभव है, तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ ईरान में कहाँ है, ठीक है। आते हैं ईरान पे।
अगेन। तो अभी यहाँ पे इसमें तो नहीं दिखेगा आपको, बट ये इसी एरिया में है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, फिजिकल मैप पे ही दिखेगा। तो ये पर्शियन गल्फ आपको नहीं भूलना है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज नहीं भूलना है, बहुत ही गल्फ ऑफ ओमान नहीं भूलना है, और अरबियन सी नहीं भूलना है। आसपास की यूएई कंट्री, कतर कहाँ है, बहरीन कहाँ है, कुवैत कहाँ है, इराक कहाँ है, किस किस के साथ बॉर्डर लगाती है, कभी नहीं भूलना है आपने, ठीक है। इतनी मेहरबानी कर देना बस मेरे से। नाउ ये है खुज़ेस्तान, ये आ, बहुत ही प्लेन एरिया है, इरिगेबल लैंड है ईरान का, ठीक है। तो यहाँ पे है ये बिल्कुल पर्शियन गल्फ, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आपको याद होना चाहिए कहाँ पे है मैप पे, ठीक है, आपको मैप करना आना चाहिए। तो अभी मैप और थोड़े से अच्छे से मैं समझा दूंगा अगेन, तो आपको वो चीज़ आ जा याद आ जाएगी। दस्ते कबीर एक बार और देख लो क्लियर मैप पे, ये है माउंट दा, दामोंद जो मैंने आपको बताया, अल्बुर्ज mountain range भी है, और ये है जागरोस mountain range, इधर पूरा फैला हुआ है। तो है दस्ते लत ये भी है, और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, बस इतनी सी बात है आपको। ये इस्फाहान जो शहर है काफ़ी फेमस शहर है, है ना। बंदर अब्बास, अब्बास के नाम भी आपने सुना होगा, किस नाम से फेमस है वो आप बताएं, बंदर अब्बास क्या है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे आते हैं फैक्ट की तरफ अपने। नाउ फैक्ट, अगला फैक्ट क्या है हमारा, highest mountain peak in Iran Damavand, ये मैंने आपको अभी ही बता दिया। लोवा ओसिस क्या है या लो ओसिस क्या है और कहाँ पे लोकेटेड है, ये लोकेटेड है अबू धाबी। अबू धाबी कहाँ लोकेटेड है, वो है यूएई में, है ना। यूएई का फुल फॉर्म क्या है आप लिखें मुझे, ठीक है, आगे आपको पता भी चलेगा, आप लिख सकते हो, अभी वीडियो को देख रहे हो पॉज करके आप यूएई की फुल फॉर्म लिखो एटलीस्ट, ठीक है। पहले हम लो ओसिस के बारे में देखते हैं, तो चलो आ जाओ लो ओसिस देख लेते हैं पूरा, ठीक है, ठीक है। पहले मैं इसको द लीवा ओसिस या द लो ओसिस, हो सकता है बाय मिस्टेक लोआ लिखा हो, बट लीवा ओसिस आपको मिलेगा। तो ये एक लार्ज ओसिस है। ओसिस क्या होता है, जहाँ पे एक ऐसा लैंड एरिया जहाँ पे आसपास कुछ ना हो, पानी ना हो, कुछ भी, पर वहाँ पे पेड़ संभव एक तरीके से पॉसिबली तरीके से गॉड गिफ्टेड, वहाँ पे पेड़ हो, झाड़ियाँ हो, है ना, थोड़ी सी लाइफ हो, है ना, ने, नेचर का दिया हुआ, तो उसको हम ओसिस बोलते हैं। उस ऐसे एरिया पे जहाँ पे लोग है, रहते भी हों, हैबिटेट। तो ऐसा ही एक जगह है, काफ़ी पॉपुलर है, ये एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है अबू धाबी में, ठीक है। तो ये कहाँ पे लाया करता है, western region of the emirate of Abu Dhabi. तो जितने भी एमिरेट हैं यूएई के, है ना, यूनाइटेड अरब एमिरेट, चलो मैंने फुल फॉर्म बता दिया, तो उनको एमिरेट बोलते हैं। वहाँ पे कितने एमिरेट हैं वो भी आप बताएं मुझे। तो जिनमें से अबू धाबी एक एमिरेट है, उसी के वेस्टर्न रीजन में ये है। तो अभी मैं आपको पिक्चर भी दिखाऊंगा। नाउ ये जो लीवा ओसिस है, है ना, यहाँ पे एक विलेज भी है, है ना, विलेजेस हैं, तो जिसको यूँ कह लो यहाँ पे सदर्न मोस्ट सेटलमेंट है यहाँ पे अबू धाबी का, है ना। तो यहाँ पे लोग रहते हैं और यहाँ इस जगह को प्रमोट भी किया जाता है काफ़ी टूरिस्ट के लिए, जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। तो और बॉर्डर किसके पास है? सऊदी अरबिया के बॉर्डर से भी लगता है। अभी मैं मैप भी कराऊंगा आपको, मैपिंग। पहले ये जगह देख लो, इस तरीके से है, आपको ब्यूटीफुल दिख रहा होगा, थोड़ी बहुत घास फूस झाड़ियाँ हैं, बाकी सब रेत है और ये पूरा गांव टाइप का कुछ बनाया हुआ है। आप कभी, आपका कभी मन हो आप विजिट ज़रूर करें, अबू धाबी जाएँ ज़रूर, ठीक है। मैं भी प्रमोट कर रहा हूँ टूरिज्म। नाउ ये है मैप, एक मैप मैं आपको दिखाना चाहता हूँ पहले इंडिया का, ठीक है। ये आपको एशिया का मैप दिखा रहा हूँ पहले तो। ये है हमारा प्यारा भारत, ठीक है। ये यहाँ पे पूरा इंडियन ओशियन है, अरबियन सी से होके गल्फ ऑफ ओमान में एंट्री करेंगे, देन आप आएंगे पर्शियन गल्फ में। ये है ओमान, यमन, सऊदी अरेबिया, फिर यहाँ पे आपको मिलेगा यूएई, है ना। तो अब हम यूएई पे आते हैं, ये है यूएई, हम आ गए यूएई में, ठीक है। तो ये है अबू धाबी का रीजन, ये जो पॉइंट हो रहा है ना यहीं पे है वो सर, और ये बॉर्डर से लगता हुआ है किसके, सऊदी अरबिया के साथ बॉर्डर लगाता है। आई होप मैपिंग इतनी अच्छी हो जाएगी, आप मैप का एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ के आएंगे और फैक्ट भी, फैक्चुअल जो क्वेश्चन आएंगे वो भी आपको आ जाएंगे, ठीक है। सारी चीज़ें मैं कवर करा दे रहा हूँ आपकी अभी। तो एक अगला फैक्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट, वो भी हम देख लेते हैं आपसे, आपके साथ। नाउ आई गेस ये लास्ट है इस लेक्चर का, आई मीन इस पार्ट का लास्ट फैक्ट है। जबल अली या मिन्ना जबल अली, ये एक पोर्ट है, है ना, यूएई में, और ये बहुत ही डीप पोर्ट है और बहुत ही बड़ा मैन मेड हार्बर है, हार्बर बोल लो, पोर्ट बोल लो, जो कि दुबई में है, ठीक है। जहाँ से यूँ कह लो काफ़ी बिजिएस्ट भी है पोर्ट, है ना, और यूँ कह लो वर्ल्ड का नाइ नाइन्थ प्लेस पे आता है, इतना बड़ा है, है ना, वर्ल्ड के नाइन्थ प्लेस में जो हार्बर है और काफ़ी बिजी पोर्ट है, व्यापार बहुत ज़्यादा होता है यहाँ से, तो इसलिए ये फेमस है और ये मैन मेड है, है ना। जबल अली या मिन्ना जबल अली पोर्ट, ये नाम अगर आपको दे दिया जाए कि कौन से शहर में है या कहाँ पे है, यूएई में है, सऊदी अरबिया में है, ईरान में है, इराक में है, तो आपका ऑप्शन यूएई होगा। अगर बहुत ही क्लोज और ऑप्शन पूछा गया यूएई में, जैसे दे दिया गया सऊदी अरबी, सॉरी सऊदी अरबिया में बोल रहा हूँ, यूँ कह लो अबू धाबी में पूछ लिया गया है ना, या दुबई में है, कहाँ पे है, तो वो आपको पता होना चाहिए एग्जैक्ट लोकेशन, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। मैं आपको सीपेक के बारे में थोड़ा सा बताना चाह रहा था। सीपेक क्या है थोड़ा सा और जान लें। जैसे मैंने बताया था अभी जो इंडिया और Afghanistan का व्यापार कैसे होता था बिफोर तालिबान ऑक्यूपेशन। तो यहाँ पे ये भारत है, यहाँ से एक रूट है, है ना, यहाँ से रास्ता था जो कि खैबर पास को कनेक्ट करता था पाकिस्तान से होते हुए, तो जो कि मैंने आपको बताया था एक ट्रीटी के तहत बिटवीन Afghanistan एंड पा, पाकिस्तान, जिसमें क्या Afghanistan अपना सामान इंडिया को बेच सकता था इनका ये रूट को यूज करके। जब से हमने हमारे रिलेशन पाकिस्तान से बिगड़े हैं, हम ना तो पाकिस्तान से व्यापार कर रहे हैं डायरेक्टली और ना ही हम Afghanistan से डायरेक्टली, हमें पूरा घूम के जाना होता था, है ना, ईरान के थ्रू एंड ऑल अदर जगह से हम यहाँ पे सामान पहुँचाते थे Afghanistan में। इसीलिए हम ग्वादर पोर्ट एंड ऑल ये जो हैं हम डेवलप भी कर रहे थे। आप वो बताइएगा हम कौन सा पोर्ट डेवलप कर रहे थे, इंडिया कौन सा पोर्ट ईरान में पे डेवलप कर रहा था, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि डेवलप तो हो गया है बट वहाँ से जो रेल रोड कनेक्ट कर रहे थे हम Afghanistan तक, वो हम नहीं कर पाए, ठीक है, due to some major issues. तो अब ये जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है ये चाइना बना रहा है पाकिस्तान में, है ना, जिसको सीपेक के नाम से जानते हैं, है ना, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो यहाँ पे रोड, रेल्स, पोर्ट, है ना, ये सारी चीज़ें बनाई जा रही हैं। तो जैसे ये मैप देखोगे ना, यहाँ पे पता चलेगा किस तरीके से क्या क्या चीज़ें कनेक्ट कर रहा है चाइना, है ना, और Afghanistan को भी कैसे कनेक्ट कर रहा है, वो खासकर कनेक्ट करेगा इस खैबर पास के थ्रू, है ना। तो यहाँ पे ये चीज़ें हैं, मेन सिटीज़ हैं जिसको जिनको ये कनेक्ट कर रहे हैं, टाउन्स को भी कनेक्ट कर रहे हैं और rivers को किस तरीके से कनेक्ट कर रहे हैं ना, एग्जिस्टिंग जो हाईवेज थे उनको कैसे कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ देख लीजिए, एक क्लीन मैप भी मैं दिखाऊंगा अभी, एक क्लीन मैप और देख लीजिए लास्ट Afghanistan का। अगेन ये Afghanistan का मैप है, ये हमारा प्यारा भारत, ये है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, ठीक है। तो यहाँ से ऐसे रूट यहाँ पे था, है ना, तो यहाँ पे जाते थे। ये है कंधार, कंधार भी आपको नहीं भूलना है, ईरान बॉर्डर है, यहाँ पे पाकिस्तान है, ताजिकिस्तान, चाइना, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये चीज़ किर्गिस्तान नहीं बॉर्डर शेयर कर लगाती है Afghanistan के साथ, ये आपको पता होना चाहिए। ये है काबुल या काबुल, है ना, काबुल, काबुल बोलते हैं ना, तो ये है शहर, तो ये आपको पता हो, हो गया होगा। नाउ ये सीपेक का क्लियर मैप है, ये हाईवेज के रूट दिखाए गए हैं, नदर्न रूट है चाइना से इधर जो कि पाकिस्तान में आएगा, पेशावर एंड अलग जो main main Lahore, Islamabad and Quetta, Karachi, Gwadar, ये जो ग्वादर पोर्ट है पाकिस्तान में, सॉरी माफ़ कीजिएगा, है ना। तो ये हम नहीं डेवलप कर रहे हैं पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट, ठीक है। तो आई होप अभी मैं भूल रहा हूँ उस पोर्ट का नाम, उस पोर्ट का नाम बताइए जो हम डेवलप कर रहे थे ईरान में, ठीक है। तो सेंट्रल रूट है ये येलो मार्क से यहाँ पे दिखाया गया है और ईस्टर्न रूट भी आपको ग्रीन से आपको दिखाया गया है। तो ये चीज़ें थी, ये चर्च मैंने आपको दिखा दिया था। ये दस्ते कबीर के बारे में मैंने आपको बताया है ना, कबीर डेजर्ट के बारे में मैंने बताया, दस्ते कबीर या कबीर डेजर्ट, लुट डेजर्ट, ये भी मैंने बता दिया आपको। प्लेन के बारे में, प्लेन्स मैंने बताया ईरान में, माउंट दामोन भी मैंने बता दिया है ना, लीवा ओसिस के बारे में मैंने बताया। पोर्ट शहर मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ है, है ना। तो एक मिनट, पोर्ट ये है पोर्ट, आप पोर्ट देख लो, ठीक है। ये है, ये है मैप, ये है अबू धाबी, यहाँ पे है मिन्ना जबल अली, यहाँ पे है वो पोर्ट है ना, पर्शियन गल्फ में, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। ये है स्टेट ऑफ हरमूज, ठीक है। आई होप ये तो क्लियर हो गया आपको, है ना। तो गल्फ ऑफ एडन, ये सारी चीज़ें आप देख लेना है। Yemen, Saudi Arabia, major country जो हैं, कतर, बहरीन, कुवैत, और चीज़ें आपको आगे पता चलती रहेंगी, है ना। आई होप ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल रहा होगा। जैसा भी फीडबैक हो आप मुझे दे सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। मैं पुनीत तिवारी विदा लेना चाहता हूँ आपसे। Thank you for watching, thank you.